Hello and welcome to MM academy. मैं हूं शशांक लखेरा और इस वीडियो में जो है हम बात करने वाले हैं कि अगर न्यूक्लियर टॉक फेल हो जाती है अमेरिका और ईरान के बीच में, तो अमेरिका और इसराइल अपनी मिलिट्री को जो है यहाँ पे प्रिपेयर करेंगे ईरान के अगेंस्ट में। मतलब अगर डिप्लोमेटिकली ईरान नहीं मानता तो अमेरिका और इसराइल अपनी फोर्सेस को यूज कर सकते हैं ईरान के अगेंस्ट में। अब आप बोलोगे कि सर ईरान तो कभी न्यूक्लियर स्टेट रहा नहीं, ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन है नहीं, तो ईरान पिक्चर में कैसे आया? तो सबसे पहले तो ये जान लो कि दुनिया में करीब नौ देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन है। उनमें अमेरिका है, यूनाइटेड किंगडम है, फ्रांस है, इसराइल है, पाकिस्तान है, इंडिया है, रशिया है, चाइना और नॉर्थ कोरिया है। तो मेनली करीब नौ देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन हमको देखने को मिलते हैं। अब आप बोलोगे सर इसमें ईरान तो कहीं भी नहीं है। बिल्कुल ईरान के पास कोई भी न्यूक्लियर वेपन नहीं है, लेकिन पॉसिबिलिटी यहाँ पे यह है कि जिस तरीके से ईरान यूरेनियम को यहाँ पे एनरिच कर रहा है, आने वाले कुछ सालों में वो अपने न्यूक्लियर वेपन को डेवलप कर लेगा और ये जो अरब वर्ल्ड है ना, उसके लिए ये एक बहुत ही बड़ा थ्रेट है। और ईरान पिक्चर में आया था 2005 में। 2005 में जब अमेरिका के प्रेसिडेंट रहे हैं जॉर्ज डब्ल्यू बुश, तब ईरान आ गया था पिक्चर में। इसके बाद 2005 में ईरान में कोई भी सेंट्रीफ्यूज नहीं थे जो यूरेनियम को यहाँ पे एनरिच कर पाए। इसके बाद 2015 में करीब 18,000 जो सेंट्रीफ्यूज हैं वो इंस्टॉल्ड किए गए ईरान में और आज के समय करीब 9,500 जो है ऑपरेशनल भी हैं। और फाइनली अब अमेरिका यहाँ पे ये चाहता है कि ईरान वापस जो JCPOA agreement है उसको यहाँ पे फॉलो करे और प्रॉपर वेस्टर्न कंट्रीज की निगरानी में अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को डेवलप करे। इस पे आर्टिकल भी है रूटर्स का, Iran nuclear talks resume as US and Israel intensify rhetoric. So basically Iran nuclear talks जो है वो वापस यहाँ पे शुरू हुई है, लेकिन अगर ईरान डिप्लोमेटिकली यहाँ पे नहीं मानता तो इसराइल और अमेरिका अपनी फोर्सेस को जो है यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि हिस्ट्री क्या है Iran nuclear deal की, यूएस क्यों सैंक्शन इंपोज कर रहा है और इसराइल यहाँ पे ये क्यों बोल रहा है कि हमको मिलिट्री एक्शन लेना चाहिए ईरान के अगेंस्ट में। इसके अलावा न्यूक्लियर वेपन डेवलप कैसे होता है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। तो काफी कुछ आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उस, उसके पहले अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप हमारे ऐप के थ्रू कर सकते हो। आपको करना क्या होगा, सिर्फ ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर आपको यहाँ पे साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो जो डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा the M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पे भी जो है विजिट कर सकते हो। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं कि न्यूक्लियर वेपन को डेवलप कैसे किया जाता है। देखो एक इमेज है आपके सामने, इसको कहा जाता है यूरेनियम, मेनली यूरेनियम 235। तो क्या इस यूरेनियम को डायरेक्टली यहाँ पे खदान से निकाल के हम एक न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर सकते हैं? नहीं, देखो इतना आसान भी नहीं है। ये यूरेनियम तो सिर्फ एक नॉर्मल फॉर्म में है, मतलब नेचुरल फॉर्म में है। इसको एनरिच किया जाता है, मतलब इसको बहुत ज्यादा यहाँ पे प्योर किया जाता है। मेनली यूरेनियम तीन फॉर्म में यहाँ पे पाया जाता है, मतलब तीन आइसोटोप्स होते हैं, यूरेनियम 238, यूरेनियम 235 और uranium 234। Mainly nuclear weapon develop करने में यूरेनियम 235 का एक सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि ये फिजन रिएक्शन जो है बहुत अच्छे से करवा सकता है। आपको पता है न्यूक्लियर, तो जो न्यूक्लियर फिजन होता है वो यूरेनियम 235 में बहुत अच्छा होता है, इसलिए यूरेनियम 235 को ही जो है यहाँ पे यूज किया जाता है। और देखो पहले तो यूरेनियम को एनरिच करना पड़ता है। अब एनरिच का मतलब क्या होता है कि इसकी जो क्वालिटी है, इसकी जो गुणवत्ता है, उसको हमको इंक्रीज करना है। और टेक्निकली अगर आप देखोगे तो हर देश के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है कि इसकी क्वालिटी हम इंप्रूव कर पाएँ। अगर आप भारत को ही देखोगे तो मैं आपको बताता हूं कि जब, जब भारत आज़ाद हो रहा था तब होमी जहांगीर भाभा ने एक स्टेटमेंट दी थी कि अगर भारत चाहे तो अपना न्यूक्लियर वेपन जो है सिर्फ एक से दो साल में डेवलप कर सकता है। और सिर्फ यही नहीं, जब भारत आज़ाद होने वाला था उसके पहले ही उनके पास एक प्रॉपर प्लान रेडी था कि इंडिया को एक न्यूक्लियर स्टेट बनाना है। तो टेक्निकली अगर आप देखोगे तो न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करना एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है, इसलिए दुनिया में बहुत सारे देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन अवेलेबल नहीं है और सभी देश न्यूक्लियर वेपन को डेवलप ना कर लें, इसलिए 1968 में न्यूक्लियर नॉन प्लोरिफरेशन ट्रीटी को जो है यहाँ पे साइन किया गया, जिसमें बहुत सारे देशों ने जो है यहाँ पे साइन किया। इसको 1968 में साइन किया गया और इसको treaty of non proliferation of nuclear weapons का नाम दिया गया, जिसको एनपीटी के नाम से जाना जाता है। उस समय ईरान ने इसमें साइन किए थे, मतलब ईरान ने एनपीटी को यहाँ पे साइन किया था। अगर आप इस ट्रीटी के अकॉर्डिंग देखोगे तो ईरान अपने न्यूक्लियर वेपन को डेवलप नहीं कर सकता, लेकिन अगर उनका मन हो गया न्यूक्लियर वेपन को डेवलप करने का तो फिर अलग बात है। एनपीटी में वो देश आते हैं जो देश न्यूक्लियर वेपन को यहाँ पे डेवलप नहीं करेंगे और नहीं कर सकते। एक ट्रीटी 1968 में साइन करी गई थी, लेकिन अब आप यहाँ पे बोलोगे कि सर ये ट्रीटी हमने साइन कर ली, कोई देश बिना किसी देश को बताए यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन तो डेवलप कर सकता है, क्योंकि किसी देश को क्या पता कि उस दूसरे देश में क्या चल रहा है। तो इसके लिए आईएईए इसकी सुपरविजन में जो है एनपीटी ट्रीटी को रखा गया है, मतलब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है ये इस एनपीटी ट्रीटी को क्या करती है, सुपरवाइज करती है। ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर आपको Vienna ऑस्ट्रिया में देखने को मिलेगा। इसको 1957 को फॉर्म किया गया था और मेनली इसका पर्पस यही है कि न्यूक्लियर एनर्जी का यहाँ पे पीसफुल यूज हो, मतलब कोई भी न्यूक्लियर वेपन को यहाँ पे डेवलप ना करे, वो सिर्फ न्यूक्लियर प्रोग्राम को रन करे। तो किस चीज के लिए? जो यहाँ पे पावर सेक्टर है उसके लिए, मतलब बिजली बनाने के लिए न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को यहाँ पे यूज करे। अब ईरान ने तो एनपीटी ट्रीटी को साइन किया हुआ है, तो ईरान अपने न्यूक्लियर वेपन को जो यहाँ पे डेवलप नहीं कर सकता। अब देखो 2005 में जब जॉर्ज डब्ल्यू बुश प्रेसिडेंट रहे अमेरिका के, उस समय ईरान के पास कोई भी सेंट्रीफ्यूजेस नहीं थे जिससे वो यूरेनियम को यहाँ पे एनरिच कर पाए। लेकिन 2013 में जब यहाँ पे ओबामा का शासन आया, तब उस समय बहुत सारे जो सैंक्शंस हैं उनको अपलिफ्ट कर दिया गया, मतलब सैंक्शन यहाँ पे हटा दिया गया। और 2015 में एक ट्रीटी साइन हुई जिसको कहा जाता है joint comprehensive plan of action JCPOA, तो इसको शॉर्ट फॉर्म में JCPOA कहा जाता है। अब इसमें एक तरफ तो था America, UK, France, China, Russia, Germany और यूरोपियन यूनियन। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि एक तरफ था ईरान। अब इन सब देशों के बीच में ये ट्रीटी जो है यहाँ पे साइन हुई थी और इस ट्रीटी में यह कहा गया कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्लान को जो है यहाँ पे इंप्लीमेंट कर सकता है, लेकिन पीसफुल तरीके से, ठीक है, पीसफुल तरीके से तो करेगा और वो भी वेस्टर्न कंट्रीज की निगरानी में। मतलब सिंपली अगर कोई भी न्यूक्लियर फैसिलिटी यहाँ पे डेवलप कर रहा है ईरान, तो उसको सुपरविजन कौन करेगा? वेस्टर्न कंट्रीज करेंगी। वेस्टर्न कंट्रीज के साथ साथ जो IAEA है वो भी जो है यहाँ पे सुपरविजन करेगा। मतलब ईरान के जितने भी न्यूक्लियर प्रोग्राम चल रहे हैं उन सब में अमेरिका जो है यहाँ पे नजर रखेगा। और ईरान ने भी इस बात को मान लिया था कि हाँ ठीक है, हम आपके हिसाब से चलेंगे। और सिर्फ यही नहीं, ईरान न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी भी जो है दूसरे देशों से यहाँ पे खरीद सकता है। और अगर आप ईरान के लिए देखोगे तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट था डिप्लोमेटिकली कि ईरान अब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है यहाँ पे बाय कर सकता है। लेकिन ये ट्रीटी साइन हुई थी 2015 में और करीब 18 में जो प्रेसिडेंट है वो बने कौन? ट्रंप। तो ट्रंप ने आते ही यहाँ पे ये कहा कि ये जो ट्रीटी है ये एग्रीमेंट बहुत ही गलत है। तो अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने यहाँ पे क्लियरली इस चीज को मेंशन किया कि JCPOA जो एग्रीमेंट है उसको मैं यहाँ पे कैंसिल करता हूँ। इन्होंने किसी से नहीं पूछा, इन्होंने डायरेक्टली जो है खुद ही यहाँ पे कैंसिल कर दिया। कुछ समय जो है ईरान ने भी यहाँ पे देखा। अब ईरान ने क्या किया, ईरान ने भी 2019 में JCPOA agreement को कैंसिल कर दिया। तो 2019 से लेके ईरान अपने हिसाब से जो है यहाँ पे काम कर रहा है, मतलब यूरेनियम का एनरिचमेंट जो है यहाँ पे कर रहा है। लेकिन अभी की रिपोर्ट्स अगर आप देखोगे तो उन्होंने उतना एनरिच नहीं किया कि वो यूरेनियम को इतना एनरिच कर पाए कि वो एक न्यूक्लियर वेपन जो है यहाँ पे डेवलप कर लें। लेकिन आने वाले कुछ समय में तो वो डेवलप कर सकते हैं। जब 2005 में उनके पास कोई भी सेंट्रीफ्यूजेस नहीं थी, 2015 आते आते उनके पास करीब 19,000 जो सेंट्रीफ्यूजेस हैं वो यहाँ पे हो गई। तो पॉसिबिलिटी ये भी है कि इन फ्यूचर न्यूक्लियर वेपन जो है यहाँ पे ईरान डेवलप कर ही लेगा। अब आप यहाँ पे बोलोगे कि दुनिया में इतने सारे देश हैं, बहुत सारे देशों के पास न्यूक्लियर वेपन है, तो ईरान अगर न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर भी लेता है, मान लो कल को ईरान ने न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर भी लिया, तो इसके प्रो एंड कॉज क्या होंगे? देखो, पहली बात तो आपको समझना होगा कि ये जो देश आप देख रहे हो ना, ईरान की सऊदी अरेबिया से बिल्कुल नहीं पटती, ठीक है, यूएई से उतने अच्छे संबंध है नहीं। इसके अलावा एक छोटा सा देश है इसराइल, जिसकी हमेशा जो है ईरान से यहाँ पे लड़ाई चलती है। इसके अलावा कई बार ईरान यहाँ पे ये क्लेम करता है कि इसराइल ने हम पे जो है साइबर अटैक किया है, हमारी जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है उस पे अटैक किया है। तो मेनली ये जो पूरा रीजन है ना, इस पूरे रीजन के लिए ईरान जो है थ्रेट है। और मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि अमेरिका जो है एक बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है आर्म्स का। तो सऊदी अरेबिया बहुत ही बड़े लेवल पे जो है यहाँ पे क्या करता है, आर्म्स खरीदता है अमेरिका से। इसराइल भी जो है काफ़ी हद तक अमेरिका पे जो है यहाँ पे डिपेंड है। तो मेनली सब देश यहाँ पे यही कोशिश करते हैं किसी भी तरीके से ईरान जो है यहाँ पे न्यूक्लियर वेपन अपना डेवलप ना कर ले, क्योंकि ये कभी भी जो है यहाँ पे किसी पे अटैक कर सकते हैं, इसराइल पे कर सकते हैं या सऊदी अरेबिया भी कर सकते हैं। तो मेनली ये जो है सभी देशों के लिए एक बहुत बड़ा थ्रेट है। तो अभी तक अगर आप देखोगे तो जो 2019 के बाद जब JCPOA agreement जो है ईरान ने खुद भी यहाँ पे कैंसिल किया, 2018 में डोनाल्ड ट्रंप ने कैंसिल किया, तो 2019 में ईरान ने भी कैंसिल कर दिया। उसके बाद कोई भी न्यूक्लियर टॉक जो है यहाँ पे नहीं हुई। अब फाइनली यूएस और इसराइल जो है यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं कि अगर डिप्लोमेटिकली ईरान यहाँ पे वापस JCPOA agreement में नहीं आता तो हम क्या करेंगे, हम मिलिट्री का जो है यहाँ पे सहारा लेंगे। मतलब डायरेक्टली ये बात नहीं कही गई ईरान को, लेकिन इनडायरेक्टली जो है यहाँ पे इसी तरीके से बात यहाँ पे कहा गया है। तो मेनली अभी की स्थिति ये है कि रिसेंटली जो यूएस और ईरान के बीच में Vienna में यहाँ पे टॉक्स हुई थी वो जो है यहाँ पे फेल हो गई है। अब आगे देखना होगा क्या डिप्लोमेटिकली अमेरिका ईरान को JCPOA agreement में वापस लेके आता है या नहीं, क्या ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को वेस्टर्न कंट्रीज के अंडर में ही रन कर पाएगा। तो अगर अमेरिका ये कर लेता है तो ठीक है, तो देखना होगा इसमें यूएसए क्या करता है। आपको क्या लगता है, अपने ओपिनियन जो है कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।